हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग जो है April month के टारगेट के बारे में बात करने वाले हैं, क्वांट सेक्शन को लेकर आपकी क्या स्ट्रेटेजी रहने वाली है। और इस वीडियो में स्पेशली जो है न्यू स्टूडेंट्स, जो लोग अभी इस मंथ से CLAT की प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर रहे हैं, उनके बारे में भी स्ट्रेटेजी डिस्कस करने वाले हैं। और जो स्टूडेंट पहले से प्रिपरेशन कर रहे हैं, जो ओल्ड स्टूडेंट है, थोड़ा सा टाइम हो गया, उनके बारे में भी दो अलग-अलग स्ट्रेटेजी डिस्कस करेंगे हम लोग। अभी आप लोगों के बोर्ड्स एग्जाम्स कंप्लीट हो चुके हैं, अब हम टोटली फ्री हैं, तो थोड़ा ज्यादा टाइम स्पेंड करेंगे, थोड़ी सी प्रैक्टिस को इंक्रीज करेंगे, रिवीजन पे ज्यादा ध्यान देंगे, सारी चीजों पे डिस्कस करने वाले हैं। ध्यान रखिएगा बेटा, क्वांट सेक्शन को बहुत अच्छे से स्ट्रॉन्ग करना है, क्योंकि ये एक ऐसा सेक्शन है जो आप लोगों को लीड दिला, लीड दिलाता है, है ना, एज दिलाता है। क्योंकि बेटा अगर आप किसी भी सेक्शन में देखें तो एकमात्र क्वांट सेक्शन ऐसा है जो आपको हंड्रेड परसेंट श्योर, श्योर कर सकता है कि आप हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड, मतलब ट्वेल्व आउट ऑफ ट्वेल्व स्कोर कर लोगे, हंड्रेड परसेंट स्कोर कर लोगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो है April month में आपको क्वांट सेक्शन को लेके क्या-क्या प्लानिंग करनी है। पहले थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे बेटा उन स्टूडेंट्स के बारे में जिन्होंने अभी स्टार्ट किया है CLAT की प्रिपरेशन करना। ठीक है, April month से स्टार्ट किया है, तो बेटा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, कोई टाइम अभी हमारे पास सफिशिएंट टाइम है, हम अपना बेस इतना अच्छा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, बहुत अच्छी रैंक ला सकते हैं और आप अपने ड्रीम कॉलेज को अचीव कर सकते हैं। बट एक कंडीशन है, आपको यहां से जब प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हो तो कंटिन्यूटी रखना है, है ना, ब्रेक नहीं करना है। मैथ्स में सबसे पहले बेटा जो है फर्स्ट वीक का टारगेट दे रहा हूं मैं आप लोगों को, थोड़ी सी मेहनत ज्यादा करनी है। हालांकि आप में से नाइंटी परसेंट बच्चे ऐसे होंगे जिनको ये लगता होगा कि सर मुझे तो आती हैं ये चीजें, तो मुझे इस पे ज्यादा मेहनत करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। बट आप जब खुद को क्रॉस चेक करोगे, टाइम लिमिट के अंदर इन चीजों को फाइंड करने के लिए, अ, अप्रोच करोगे, तो आप डिस-, देख पाओगे कि आपका टाइम जो है काफी ज्यादा लग रहा है। जितनी देर में क्वेश्चन सॉल्व हो जाना चाहिए उतनी देर में आप ये छोटी-छोटी चीजें कर पाओगे। तो मैं ये नहीं बोलता हूं कि आपको ये सब आता नहीं है, डेफिनेटली आता है, तभी आप लोगों ने टेंथ पास किया है। लेकिन बेटा टाइम लिमिट के अंदर अगर करना है तो थोड़ी सी मेहनत ज्यादा करनी है आपको। ये बेसिक जो चीजें लिख रखी है मैंने मैथ्स के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको लर्न करना है। ठीक है, बाकी जो हमारे ओल्ड स्टूडेंट हैं जो पहले से प्रिपरेशन कर रखे हैं, उन लोगों ने ये काम कर रखा है, बट फिर भी उनको एक बार रिवाइज जरूर करना है। हर मंथ इन चार चीजों को रिवाइज रेगुलर करते रहिए ना। मंथ में एक वीक ले लो, उस वीक में आप एक एक चीज रिवाइज करते रहो, ताकि कोई यहां पर आपका टाइम कंज्यूम ना हो किसी भी तरह से।
तो सबसे पहले बेटा आपको क्वांट सेक्शन स्टार्ट करने से पहले कुछ चीजें लर्न करनी है। फर्स्ट है टेबल्स। टेबल्स कहां तक करनी है बेटा? वन टू ट्वेंटी तक के टेबल्स। अब बोलेंगे सर हम में से हर बच्चे को आता है वन टू ट्वेंटी तक का, लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है बेटा, मैं अगर बोल दूं एटीन एट जा तो आप बच्चे क्या करते हो, रीड करने लगते हो टेबल को। एटीन वन जा एटीन, एटीन टू जा थर्टी सिक्स, एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर। ये गलत प्रोसेस है। मैंने अगर बोला एटीन एट जा तो आपका आंसर आना चाहिए दैट इज वन फोर्टी फोर, सिक्सटीन नाइन जा वन फोर्टी फोर, ट्वेल्व एट जा नाइनटी सिक्स। जब तक ऐसे टेबल्स याद नहीं होते कि अगर आपसे कोई पूछ रहा उसकी वैल्यू डायरेक्ट आप रिस्पॉन्स ना कर पाए तो फिर कोई मतलब का नहीं। अगर पूरी टेबल रीड कर रहे हो तो कोई सेंस नहीं है। तो वैल्यू ऐसी याद होनी चाहिए। मैंने बोला एटीन एट जा, आप बोले सर वन फोर्टी फोर। मैंने बोला सिक्सटीन नाइन जा, आप बोलेंगे वन फोर्टी फोर। ठीक है, तभी आप मान के चलेगा कि आपको टेबल्स याद हो गई। ऐसे नहीं कि रीड कर देंगे, रीड करने से काम नहीं चलेगा। कहां तक के टेबल करने सर? वन टू ट्वेंटी तक के। साथ में लिखा बेटा प्राइम नंबर, प्राइम नंबर के टेबल कौन कौन से प्राइम नंबर? अब जब वन टू ट्वेंटी तक के तो सारे टेबल्स कर ही लिए, तो प्राइम नंबर कौन से करने? ट्वेंटी से फिफ्टी तक के, जिसमें फर्स्ट प्राइम नंबर है बेटा आपका twenty three, second twenty nine, thirty one, thirty seven, forty one, forty three and forty seven. अब बात करें प्राइम नंबर्स क्या, ऐसे नंबर जिनमें खुद से डिवाइड हो, a number which is divided by itself only, the number is called prime number. ठीक है, तो इन नंबर्स के आपको टेबल्स लर्न करने हैं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कई बार ऐसा होगा आप पूरी कैलकुलेशन कर लोगे, लेकिन अगर क्वेश्चन में आपको रेशो फाइंड करना है बेटा, और अगर वो कोई रेशो 47 से कैंसिल हो रहा है, टेबल ही नहीं आता आपको, तो कैसे कर पाओगे? तो रेशो के केस में ये बहुत जरूरी है प्राइम नंबर्स के टेबल। आप 99% उस क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे, लेकिन लास्ट स्टेप में आके आप नहीं कर पाओगे, टाइम कंज्यूम हो जाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा डिवाइड किससे हो रहा है, ऑप्शन ही मैच नहीं करेगा, तो फिर ज्यादा टाइम ले लोगे। ठीक है, इसलिए क्या करो, आप इन प्राइम नंबर्स के टेबल जरूर लर्न करना। वन टू ट्वेंटी के साथ ये सेवन नंबर्स जो मैंने नोट किए, इनके टेबल्स याद करना ही करना है, हर बच्चे को करना है। इसके बाद क्या करेंगे सर, सेकेंड चीज जो आपको लर्न करनी है दैट इज स्क्वायर. स्क्वायर कहां तक बेटा? वन टू फिफ्टी तक के स्क्वायर, वन टू फिफ्टी तक के। हालांकि मैं क्लास में आप लोगों को स्क्वायर फाइंड करना सिखाता हूं, आप में से बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि हम स्क्वायर तो फाइंड कर लेंगे फिफ्टी तक टू डिजिट के अप्रोच से, उसमें भी तीन पांच सेकंड का टाइम लगता है। लेकिन स्क्वायर रूट फाइंड करने के लिए, थ्री डिजिट का स्क्वायर फाइंड करने के लिए, बड़ी वैल्यूज को सॉल्व करने के लिए, वहां पर आपका स्क्वायर्स का याद होना बहुत जरूरी है। तो वन टू फिफ्टी तक के स्क्वायर आपको लर्न करने, ध्यान रखिएगा वन टू फिफ्टी मिनिमम है, है ना, इससे कम नहीं चलेगा। वन टू फिफ्टी तक के स्क्वायर करने ही करने। फिर क्यूब्स करना है बेटा वन टू थर्टी तक।
क्यूब्स वन टू थर्टी तक के लर्न करना है, है ना। इसमें भी कोई ये नहीं करना है कि ट्वेंटी तक के हो गए, फिफ्टीन तक के हो गए, वन टू थर्टी तक के क्यूब लर्न करना है। और फ्रैक्शन वैल्यू लर्न करनी है, परसेंट को फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं या इस फ्रैक्शन को परसेंट में कैसे कन्वर्ट करते हैं, कहां से कहां तक फ्रैक्शन वैल्यू लर्न करनी है, वन बाई टू से लेकर वन बाई ट्वेंटी तक की सीक्वेंस है, one by two, one by three, one by four, one by five, one by six, इनकी परसेंट वैल्यू क्या है या उस परसेंट वैल्यू की फ्रैक्शन वैल्यू क्या है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है ना। आप देखोगे आपके CLAT में सबसे ज्यादा हम लोग इसी का यूज करेंगे, फ्रैक्शन वैल्यूज का, जिसकी हेल्प से आपके अर्थमेटिक के काफी टॉपिक्स जो है बहुत सिंपली सॉल्व कर लोगे। तो ये चार बेसिक चीजें हैं। इसमें से बेटा स्टार्टिंग के जो तीन चीजें मैंने बताई है, फर्स्ट टेबल्स, स्क्वायर्स और क्यूब्स, ये हर बच्चा कर लेगा, है ना, उसको सर्च करने की जरूरत नहीं है। लेकिन जो फोर्थ वैल्यू लिखी है फ्रैक्शन वैल्यू, ये कहां से लर्न करें सर? तो बेटा ये परसेंटेज के जिस दिन मैं फर्स्ट क्लास लूंगा उसमें आपको सारी फ्रैक्शन वैल्यूज नोट कराऊंगा और फाइंड करना भी सिखाऊंगा, तो वहां से आप लर्न कर सकते हैं। तो फर्स्ट वीक में आपका टारगेट रखना है बेटा आपको ये तीन चीजें, है ना। फर्स्ट वीक में ये तीन चीजें लर्न करनी है, लर्न करना है। अब ट्राई करना लर्न करने के लिए, रटने मत बैठ जाना, बस बार बार रिवाइज करते रहना। ऐसा नहीं कि एक वीक में आपको याद हो जाएंगी एग्जैक्ट, लेकिन जब आप रिवाइज करते रहोगे, सेकेंड वीक फिर रिवाइज किया, पर डे रिवाइज करते रहो, तो ट्वेंटी से थर्टी डेज के अंदर आपको नाइंटी परसेंट वैल्यूज लर्न हो चुकी होंगी, आपको पता भी नहीं चलेगा सिर्फ रिवाइज करने से। रटने बैठोगे नहीं होगा, रिवाइज करते रहो, बार बार रिवाइज करते रहो, ठीक है। तो ये तो फर्स्ट टास्क है किसी भी बिगनर्स का जो CLAT की प्रिपरेशन कर रहा है स्टार्टिंग में, है ना, तो या किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहा है जहां पर क्वांट सेक्शन आता है, उसको ये तो करना ही करना है, कंपलसरी है। अब आगे हम बात करें बेटा, तो फर्स्ट वीक के बाद आप क्या करोगे, आप टॉपिक स्टार्ट करोगे CLAT का सबसे इंपॉर्टेंट या अर्थमेटिक का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो परसेंट है बेटा, है ना। एक्चुअली परसेंट एक यूनिट है, परसेंट एक चैप्टर नहीं, परसेंट पूरी की पूरी यूनिट है जिसका फर्स्ट चैप्टर परसेंटेज है। तो हम लोग परसेंट के अंदर परसेंटेज चैप्टर को पहले स्टार्ट करेंगे। ये टॉपिक ऐसा है जो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग भी है, है ना, थोड़ा टाइम लेगा, ज्यादा क्लासेस होंगी, ज्यादा प्रैक्टिस करने की जरूरत होगी, तो इसमें टाइम लगने दो, कोई दिक्कत नहीं, पूरा एक मंथ भी चला जाए, April month अगर परसेंटेज में भी जा रहा है तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं, क्योंकि इसके आगे की चीजें आप इसी पर बेस्ड है। बेस अगर स्ट्रांग हो जाएगा तो बिल्डिंग तो ऑटोमेटिक मजबूत बनने ही बनने वाली है, ठीक है। तो आपको क्या करना है बेटा, सबसे पहले जब परसेंटेज टॉपिक को स्टार्ट करो तो क्या करोगे, clear basic concepts of percentage. आपको परसेंटेज के बेसिक कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग करना है। बोले सर बेसिक कॉन्सेप्ट कैसे? भाई परसेंट होता क्या है, परसेंट कैसे फाइंड करते हैं, किसको बेस में लेते हैं, किसको न्यूमरेटर में लेते हैं, परसेंटेज कंपैरिजन का तरीका क्या है कि भाई ए से बी कितना परसेंट मोर है, कितना परसेंट लेस है। तो ये बेसिक सी चीजें जो है परसेंटेज में ये आपको पहले सीखनी है। फिर इसके बाद Learn how to use fraction value and try to solve the question with the help of fraction. Second point जो लिखा है बेटा, मैंने क्या लिखा है कि जो फ्रैक्शन वैल्यूज अभी बात की थी मैंने लास्ट में, परसेंटेज की फर्स्ट क्लास में मैं जो आप लोगों को डिक्टेट कराऊंगा, नोट कराऊंगा, उनको लर्न करना है और फिर आपको सीखना है कि फ्रैक्शन की हेल्प से परसेंटेज के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाता है। How to use fraction in percentage, ठीक है, फ्रैक्शन के हेल्प से आप परसेंटेज के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करोगे। एक बार ये कॉन्सेप्ट अगर सीख गए तो आप कंपाउंड इंटरेस्ट तक फ्री हो जाओ, पांचों चैप्टर आपके कंप्लीट हो गए यहीं पर, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। फ्रैक्शन का यूज करना सीखना है। फिर लिखा है बेटा practice type wise questions like, मतलब अब क्या है, जब आपने फ्रैक्शन का यूज करना सीख लिया, आपने फ्रैक्शन वैल्यूज लर्न कर ली, आपने परसेंटेज के बेसिक चीजें कवर कर ली। बेसिक में सिर्फ यही कि परसेंट होता क्या है, परसेंट कैसे कैलकुलेट करते हैं, किसको न्यूमरेटर में रखते हैं, किसको डिनोमिनेटर में रखते हैं, बाकी और कुछ नहीं है, बाकी सब टाइप वाइज में कवर हो जाएगा। तो ये सीख लिया, फ्रैक्शन का यूज करना सीख लिया, तो अब हम इस टॉपिक की प्रैक्टिस करना स्टार्ट करेंगे। प्रैक्टिस ऐसा नहीं कि रैंडमली कोई भी क्वेश्चंस, हम प्रैक्टिस करेंगे बेटा टाइप वाइज, है ना। जैसे मैंने फर्स्ट टाइप आपका डाला है बेटा बेस्ड ऑन परसेंट इंक्रीज्ड और परसेंट डिक्रीज्ड या मोर और लेस परसेंट। कई बार ऐसे क्वेश्चंस आपको कैसलेट में दिखेंगे भी कि भाई मैन जो है वुमेन से कितना परसेंट मोर है या कितना परसेंट लेस है, या ए बी से कितना परसेंट मोर या कितना परसेंट लेस है, या कितना परसेंट इंक्रीज हो रहा है, कितना परसेंट डिक्रीज हुआ है। तो ये जो इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट की बात कर रहे हैं, परसेंट इंक्रीज्ड और परसेंट डिक्रीज या परसेंट मोर और परसेंट लेस, इस पर बेस्ड क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं। सेकेंड टाइप जो है आपका based on income and expenditure, फिर इनकम एक्सपेंडिचर पर बेस्ड क्वेश्चन हमें सॉल्व करने हैं। थर्ड है बेटा बेस्ड ऑन इलेक्शन। इलेक्शन में दो कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तीन कैंडिडेट पार्टिसिपेट कर रहे हैं, अब उनमें कितने वैलिड वोट्स हैं, कितने इनवैलिड वोट्स हैं, किसको वो वैलिड वोट्स का ज्यादा मिला है या टोटल वोट्स का मिला है, तो ये सारी चीजें टर्मिनोलॉजी आपको क्लियर करनी है। इलेक्शन पर बेस्ड क्वेश्चन करने हैं। फिर हम बात करें फोर्थ पॉइंट की, तो पॉपुलेशन पर बेस्ड क्वेश्चन करने। पॉपुलेशन में भी दो तीन टाइप होते हैं। एक तो बेसिक के भाई किसी टाउन की पॉपुलेशन इतना परसेंट इंक्रीज या डिक्रीज हो रही है तो इतने टाइम के बाद कितनी होगी। सेकंड होता है पॉपुलेशन में भी मेल को अलग इंक्रीज कर दे, फीमेल को अलग इंक्रीज कर दे, तो ये वाली वैल्यूज भी, ये वाले क्वेश्चंस के भी आपको प्रैक्टिस करनी है। फिर है बेटा बेस्ड ऑन मिक्सचर। अब मिक्सचर एलिगेशन एक पूरा के पूरा टॉपिक है, पूरा चैप्टर है, लेकिन उस चैप्टर को डिस्कस नहीं करना है। आपको क्या करना है, परसेंटेज की हेल्प से मिक्सचर के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जा सकता है, ये सीखना है। फिर हम बात करेंगे बेटा based on fail and pass या वेन डायग्राम पर बेस्ड क्वेश्चन भी बोल सकते हैं। तो एक कैटेगरी आती है जिसमें कुछ स्टूडेंट किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में क्वालिफाई हो रहे हैं, फेल होते हैं या पास होते हैं, फेल पास पर बेस्ड क्वेश्चन, इनकी प्रैक्टिस करनी है। ये स्पेशली आपको लॉजिकल कैसलेट में बहुत हेल्प करेगा।
फिर हम बात करें मोर और लेस क्वांटिटी और इंक्रीज्ड और डिक्रीज्ड प्राइस। इट मींस कि अगर हम कोई अमाउंट फिक्स कर दें और किसी आर्टिकल की प्राइस को अगर इंक्रीज कर दिया जाए तो उस फिक्स्ड अमाउंट में क्वांटिटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। और अगर प्राइस को डिक्रीज कर दिया जाए तो उसी फिक्स्ड अमाउंट में क्वांटिटी इंक्रीज हो जाएगी। ठीक है, फिर नेक्स्ट पॉइंट जो है हमारा बेटा, based on commission and tax. Commission जैसे सेल्समैन आप लोगों ने देखा होगा, सेल्स जब आप कोई आर्टिकल परचेस करने जाते हो, फॉर एग्जांपल किसी मोबाइल शॉप पे गए, वहां पर एक ऐसी मोबाइल शॉप थी जहां पर अलग-अलग कंपनीज के प्रोडक्ट रखे हुए थे, बहुत सारी कंपनीज के यहाँ पे मोबाइल फोन थे। तो आपने अपनी कोई डिमांड तो आपने बता दी कि मुझे इस तरह का कोई मोबाइल फोन चाहिए, बट वहां पर जो सेल्समैन होंगे वो आपको तीन चार अलग-अलग वैरायटीज कंपेयर करके बताएंगे कि सर ये इसमें ये ज्यादा बेनिफिट है, इसका तो बस नाम है, बाकी अगर आप देखें तो फीचर्स इसमें ज्यादा अच्छे हैं, इसकी क्वालिटी ज्यादा अच्छी। क्यों करते हैं बेटा, उनको क्या मतलब, उन्होंने आपने जो चीज ली है वो आपको एज इट इज क्यों नहीं दे दी, दस चीजें क्यों बताई, क्योंकि उन्हें उस प्रोडक्ट पर आपके डिमांड किए हुए प्रोडक्ट से ज्यादा कमीशन मिल रहा होता है। ठीक है, तो सेल्समैन कमीशन जो है वो सेल्स पर डिपेंड करता है, किसी भी प्रोडक्ट की जितनी ज्यादा सेल होगी उतना ज्यादा उनका कमीशन होगा, तो उस पर बेस्ड क्वेश्चन आपको करने हैं। टैक्स पर बेस्ड, जैसे हम लोग जो टैक्स देते हैं, टैक्स या फिर हम लोग जब कोई भी आर्टिकल परचेस करते हैं तो उस पर हमें सेल टैक्स देना होता है, परचेसिंग टैक्स जिसको आप जीएसटी बोलते हो, गुड्स एंड सर्विस टैक्स। आजकल एक सिंगल टैक्स हो गया, पहले बहुत अलग-अलग तरह के टैक्स होते थे, तो ये टैक्स पर बेस्ड क्वेश्चन करने हैं। फिर अगर हम बात करें तो मिसलिनियस क्वेश्चंस, ठीक है, इन सभी का मिक्सअप होगा, किसी भी तरह का कोई भी क्वेश्चन उठ के आ जाएगा आपको। अब इतना करने के बाद आप परसेंटेज का कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, लेकिन साथ में ध्यान दीजिएगा, साथ में ध्यान देने वाली बात है बेटा कि आपको प्रैक्टिस करना है at least twenty questions for each type. हर एक टाइप के लगभग ट्वेंटी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस जरूर करना है। और बार-बार एक और चीज ध्यान रखिएगा, हर एक क्वेश्चन जितने भी आप प्रैक्टिस कर रहे हो, आप नए-नए क्वेश्चंस करने की अपेक्षा हर क्वेश्चंस को एटलीस्ट थ्री टाइम्स रिवाइज करें, बार-बार सॉल्व करें। इसका क्या फायदा होता है, क्योंकि आप नया क्वेश्चन लोगे कुछ नहीं है, नए क्वेश्चंस में कुछ नया नहीं निक-, निकलेगा आपको, बस डेटा थोड़ा बहुत चेंज होगा। लेकिन आप सेम क्वेश्चंस जो मैं सीट शेयर करता हूं आप लोगों के ग्रुप्स में, है ना, उनके जब आप सॉल्व करोगे क्वेश्चंस को टू टाइम्स थ्री टाइम्स, तो आपका कॉन्सेप्ट बिल्डअप होना स्टार्ट हो जाएगा। आपको ये चीजें समझ में आने लगेंगी कि सर समझाना क्या चाह रहे थे, या सर इस तरह से क्यों चीजों को डील कर रहे थे। तो ये बार-बार रिवाइज करने से आपको आएगा, ऐसा एक बार कर लेने से नहीं आएगा। फिर क्या करना है, solve at least two caselet per day based on percentage. अब बेटा आपको पर डे जब आपका टॉपिक हो जाए लगभग फिफ्टी सिक्सटी परसेंट, है ना, फिफ्टींथ अप्रैल के बाद आप ले सकते हो पर डे दो कैसलेट डीआई आपको सॉल्व करनी है पर डे। अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि सर इतनी कैसलेट कहां से लाएं, तो बेटा मॉड्यूल्स के अंदर मैंने टॉपिक वाइज कैसलेट दे रखी है, बट फिर भी अगर आपको लग रहा है कि सर एक बार तो हमने कर ली, तो आप उसको दोबारा से फिर से स्टार्ट कर दो, तीन बार करो, चार बार करो, पांच बार करो, इतना करो, इतने टाइम्स करो कि वो कैसलेट आपको बहुत नॉर्मल लगने लगे। आप जैसे ही कैसलेट को रीड करो आपके माइंड में क्लियर हो जाएगा यार इसमें तो कुछ है ही नहीं, यही चीज तो बोल रहा है। तो उस पैटर्न पे जब भी आपको नई कैसलेट मिलेगी वो कैसलेट आपको बहुत सिंपल लगेगी। तो बार बार रिवीजन जरूर करना है बेटा, है ना। ये हो गया बेटा आज की जो हमने स्ट्रेटेजी बात की है, ये न्यू स्टूडेंट्स के लिए थी जिन्होंने अभी से प्रिपरेशन करना स्टार्ट किया है April month में। अब हम बात करेंगे उन स्टूडेंट्स के बारे में जो पहले से प्रिपेयर कर रहे हैं, जिनको मैं जनवरी, फरवरी और मार्च की स्ट्रेटेजी दे चुका हूं। तो स्ट्रेटेजी फॉर ओल्ड स्टूडेंट्स, है ना, ऐसे स्टूडेंट्स जो पहले से प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको क्या करना है, उन लोगों ने बेटा आप लोगों ने परसेंटेज कर लिया, प्रॉफिट एंड लॉस कर लिया है, तो सबसे पहली चीज, सबसे पहले अब रिवीजन पे ध्यान देना है। क्या करना है बेटा, revise all fraction values of percentage, tables, squares and cubes. तो इन वैल्यूज को अब हर मंथ आप ध्यान रखिएगा, first week of every month आपको इन चारों चीजों को रिवाइज करना, बहुत अच्छे से रिवाइज करना है, रटना नहीं है, रिवाइज करना है। पांच सात मिनट डेली का आप एक वीक कर लो तो वैल्यूज ऑटोमेटिक आपको रिकॉल होती रहेंगी, ठीक है। सेकेंड चीज क्या करना है बेटा, clear basic concept of simple interest and compound interest. अब बेसिक मतलब भाई सिंपल इंटरेस्ट कैसे वर्क करता है, कंपाउंड इंटरेस्ट कैसे वर्क करता है, दोनों में मेजर डिफरेंस क्या है, दोनों को कैलकुलेट करने का तरीका क्या है, ठीक है, कैसे हम फाइंड करते हैं। तो बेसिक जो भी चीजें हैं कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट से रिलेटेड उनको क्लियर कर लो। रटना नहीं है कि भाई सिंपल इंटरेस्ट जो होता है P into R into T upon hundred होता है, याद नहीं करना क्यों होता है, P R T upon hundred ही क्यों होता है, ठीक है। तो ये जब तक आप उस क्यों वर्ड पे नहीं जाओगे ना, वाई ऐसा क्यों, तब तक वो कॉन्सेप्ट आपको क्लियर नहीं होगा। उसके पीछे का रीजन समझिए। फॉर्मूला क्या होता है बेटा, जब आप स्कूल्स में होते हो six class, seventh class, eighth class में, तो हमारा दिमाग उस लेवल पे वर्क नहीं करता, इसलिए आपको एक स्ट्रक्चर बना के दे दिया जाता है कि आप इस स्ट्रक्चर में वैल्यूज को पुट करो, आंसर निकालो। बट जैसे जैसे हम थोड़ा आगे बढ़ते जाते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की ओर जाते हैं, तो यहां पर अब आप लोगों की क्या होता है, मेंटल एबिलिटी चेक की जाती है। अब रटने से काम नहीं होगा, अब समझने से काम होगा ये चीजें आप कितना अच्छे तरीके से इंटरप्रेट कर पा रहे हो। तो आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं। फिर लिखा है know the basic difference between CI and SI, मतलब आपको ये पता होना चाहिए कि भाई जो बेसिकली कंपाउंड इंटरेस्ट और सिंपल इंटरेस्ट के बीच का डिफरेंस है वो है क्या, क्यों डिफरेंस फाइंड किया जाता है, है ना, तो ये आपको पता करना है। सेकेंड पॉइंट हो गया। थर्ड है हमारा practice type wise question for both topic, दोनों टॉपिक के टाइप वाइज क्वेश्चन को रिवाइज करना है। अब इस मंथ में आपको दोनों टॉपिक कवर करने हैं बेटा, कंपाउंड इंटरेस्ट भी और सिंपल इंटरेस्ट भी।
कौन कौन से टाइप वाइज है, तो for simple interest basic questions, पहले क्या करना है आपको, बेसिक क्वेश्चंस करने हैं। फिर व्हेन, अब बेसिक क्वेश्चंस में क्या होगा कि भाई सिंपल इंटरेस्ट कैसे फाइंड करने हैं, या फिर सिंपल इंटरेस्ट दे रखा है तो प्रिंसिपल कैसे फाइंड करना है, सिंपल इंटरेस्ट भी दे रखा है, प्रिंसिपल भी दे रखा है, टाइम भी दे रखा है, रेट कैसे फाइंड करनी है, टाइम कैसे फाइंड करना है, अमाउंट कैसे फाइंड करना। बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चंस करने हैं। ये सीखना है आपको कि भाई अमाउंट डायरेक्ट कैसे फाइंड किया जा सकता है with the help of fraction, rate कैसे फाइंड की जा सकती है, टाइम कैसे फाइंड किया जा सकता है, प्रिंसिपल कैसे फाइंड किया जा सकता है, है ना। ये सारी चीजें हमें बेसिक क्वेश्चंस के अंदर ही कवर करनी। फिर जो हमारा नेक्स्ट टाइप है बेटा, when sum of money becomes A by B of principal या A by B of itself. Itself मतलब जब सम ऑफ मनी की बात करते हैं तो वो प्रिंसिपल का काम करता है, और सम ऑफ मनी बिकम्स की बात करते हैं तो वो अमाउंट का काम करता है बेटा। अमाउंट जो है वो प्रिंसिपल का अगर ए बाई बी टाइम्स हो तो फिर हम रेट कैसे कैलकुलेट करेंगे, टाइम कैसे कैलकुलेट करेंगे, या बाकी की चीजें कैसे फाइंड करेंगे, तो इस पर बेस्ड क्वेश्चन करना है। थर्ड पॉइंट है आपका व्हेन सिंपल इंटरेस्ट बिकम, यहां पर था sum of money becomes, it means कि अमाउंट जो है वो ए बाई बी हो गया प्रिंसिपल का, लेकिन यहां पर लिखा सिंपल इंटरेस्ट बिकम, मतलब इस बार सिंपल इंटरेस्ट प्रिंसिपल का ए बाई बी टाइम्स हुआ। दोनों सेम है बट डिफरेंस क्या है, ऊपर वाले में sum of money becomes that is amount और यहां पर सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है। फिर नेक्स्ट टाइप है बेटा question based on sum and difference between simple interest. बेटा सिंपल इंटरेस्ट के सम पर बेस्ड क्वेश्चन या उनके डिफरेंस पर बेस्ड क्वेश्चन। फिर जैसे भाई मैंने बोल दिया कि किसी प्रिंसिपल पर टू इयर्स का सिंपल इंटरेस्ट इतना है, फाइव ईयर का सिंपल इंटरेस्ट इतना है किसी दूसरे अमाउंट पर, तो दोनों का मिलाकर कितना होगा या दोनों का डिफरेंस कितना होगा, इस तरह के क्वेश्चंस जो है। फिर हम बात करें नेक्स्ट पे, तो question based on amounts for two times, जब दो अलग अलग टाइम के अमाउंट्स आपको गिवन हो सिंपल इंटरेस्ट में, दो अलग अलग अमाउंट आपको बोल दिया कि भाई कोई प्रिंसिपल है फाइव ईयर में इतना हो जाएगा और सेवन ईयर में इतना हो जाएगा, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट बताइए, प्रिंसिपल बताइए, है ना, ऐसी चीजें फाइंड करना। फिर हम बात करें question based on many rate of interest और average rate of interest. Many rate of interest का मतलब क्या कि आपने किसी बंदे को कोई अमाउंट दिया, उधार दिया, और आपने बोला कि भाई अगर तीन साल के अंदर आप मुझे रिफंड कर दोगे तो मैं आपसे ten percent per annum simple interest लूंगा। लेकिन अगर तीन से ज्यादा का टाइम लिया, अब तीन साल में रिफंड नहीं किया, तो आपने बोला, बोले भाई अब आगे से आपका ट्वेल्व परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट लगेगा फॉर टू इयर्स। अगर उसमें भी नहीं किया तो फिर आपने बोल दिया कि फिफ्टीन परसेंट, मतलब प्रिंसिपल वही था, टाइम के अकॉर्डिंग आप रेट ऑफ इंटरेस्ट चेंज करते जा रहे हो, इंक्रीज या डिक्रीज करते जा रहे हो, तो अलग अलग रेट हो गई, प्रिंसिपल वही है, अलग अलग टाइम पीरियड में अलग अलग रेट लग गई, तो उसको बोलते हैं हम मैनी रेट ऑफ इंटरेस्ट। फिर अब इसी को इसी को हम बोल सकते हैं एवरेज रेट ऑफ इंटरेस्ट। भाई ओवरऑल अगर देखा जाए तो टोटल जर्नी में आपको कितना इंटरेस्ट मिला, या एक प्रिंसिपल को दो टुकड़ों में दो अलग अलग लोगों को आपने इंटरेस्ट पर दे दिया, एक से कम इंटरेस्ट चार्ज किया, आपका क्लोज रिलेटिव था, एक को ज्यादा इंटरेस्ट चार्ज कर दिया, तो दोनों से मिलाकर आपको टोटल अमाउंट पर कितना एवरेज मिला, जिसको हम एलिगेशन मेथड से भी सॉल्व कर सकते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस करने हैं। और लास्ट टाइप है आपका बेटा question based on instalment. Instalment पर बेस्ड क्वेश्चन जरूर कर लेना, कई बार क्वेश्चंस आ जाते हैं कैसलेट में फंसा सकता है, है ना। तो अगर बेसिक चीजें पता है तो कैसलेट कुछ भी नहीं है, यही सब है, इनको उठाकर एक सिंगल पैसेज में मर्ज कर देगा और आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा, तो घबराने की जरूरत नहीं है। बेसिक स्ट्रॉन्ग कर लो, कैसलेट ऑटोमेटिक बनेगी। जब ये कर लेंगे तो फिर आप स्टार्ट करेंगे कंपाउंड इंटरेस्ट। अब कंपाउंड इंटरेस्ट के अंदर क्या करना है बेटा, बेसिक क्वेश्चंस, फिर वही बेसिक क्वेश्चंस के भाई सीआई कैसे फाइंड करें, अमाउंट कैसे फाइंड करें, प्रिंसिपल कैसे निकालें, डिफरेंस कैसे निकालें सीआईएसआई का, तो ये बेसिक चीजें करनी है। इसके बाद आपको जो नेक्स्ट टाइप करना है बेटा, क्वेश्चन बेस्ड ऑन टाइम्स और मल्टीपल्स। जैसे बोल दिया कि भाई प्रिंसिपल जो है इतने टाइम में थ्री टाइम्स हुआ तो 27 टाइम्स कितने टाइम में होगा, 81 टाइम्स कितने टाइम्स में होगा, या कोई अमाउंट दो साल में दस हजार बीस हजार कुछ भी आपको अमाउंट दे दिया, इतना हो जा रहा है, अगले टाइम में इतना हो जा रहा है, तो प्रिंसिपल क्या था या रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या थी, इस तरह के क्वेश्चंस, टाइम्स पर बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट है आपका बेटा when amounts of two periods are known, जब दो अलग अलग टाइम पीरियड का अमाउंट्स गिवन हो तो उस क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाए। इसके बाद हम बात करें based on difference between CI and SI. भाई अगर आपको सीआई और एसआई का डिफरेंस दे रखा है, प्रिंसिपल कैसे फाइंड करोगे, रेट ऑफ इंटरेस्ट कैसे फाइंड करोगे, टाइम कैसे फाइंड करोगे, तो इस पर बेस्ड क्वेश्चन। इसके बाद अगर हम बात करें हाफ ईयरली और क्वार्टरली, अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट को जो है हाफ ईयरली कैलकुलेट किया जाए या क्वार्टरली कैलकुलेट किया जाए तो कैसे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तो इस पर बेस्ड है। और लास्ट है आपका बेटा बेस्ड ऑन इंस्टॉलमेंट, इंस्टॉलमेंट पर बेस्ड क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करें, इसमें कंपाउंड इंटरेस्ट का अलग तरीका होगा, सिंपल इंटरेस्ट का अलग तरीका होगा। तो ये जब बेसिक आपका हो जाए, कंप्लीट हो जाए दोनों, तो इन अब आपको क्या करना है बेटा, practice at least 15 to 20 questions for each type. Her type के 15 से 20 क्वेश्चंस को आपको साथ साथ रिवाइज करते चलना है, उनके डाउट आप लोग मुझसे डिस्कस कर ही सकते हो। साथ में क्या करना है, solve at least 10 Caslet based on simple interest and compound interest. कम से कम 10 से 20 कैसलेट आप एसआईसीआई पर बेस्ड सॉल्व करें। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, revise the Caslet based on percentage and profit and loss. दिन में जब आप कंपाउंड इंटरेस्ट सिंपल इंटरेस्ट के बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर लो तो क्या करोगे बेटा, दो कैसलेट कर रहे हो, एक सीआईएसआई की करो, एक परसेंटेज की करो, है ना, एक प्रॉफिट एंड लॉस की कर लो, कभी परसेंट कभी, तो साथ साथ प्रीवियस चैप्टर का रिवीजन होते रहना चाहिए। ये जो basically compound interest simple interest तक जो मैंने करा रखा है, आप यकीन मानिएगा लगभग 70-80% चांस है कि आपकी कैसलेट इसमें से जरूर आएगी।
ठीक है, तो ये तो हमारा बेसिक है, इतना तो करना ही करना है। अब साथ में जब भी हम कोई नया चैप्टर करेंगे तो किसी ना किसी इनमें से एक चैप्टर का रिवीजन साथ में करते रहेंगे इन कैसलेट के फॉर्म में। पूरा टॉपिक नहीं करेंगे लेकिन कैसलेट जरूर सॉल्व करेंगे, और अगर कहीं किसी कॉन्सेप्ट में प्रॉब्लम आ रही है तो उस कॉन्सेप्ट को हम जाके दोबारा रिवाइज कर लेंगे। ठीक, अब बात करें इतना करने के बाद क्या करें, तो अब सब जब बेटा ये टॉपिक्स कवर हो जाए, मॉक पे ध्यान देना स्टार्ट करो। मॉक के प्रीवियस ईयर मॉक जो है या अभी रिसेंट मॉक जो चल रहे हैं आपके, इनके क्वेश्चंस को सॉल्व करना स्टार्ट करो, प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करना स्टार्ट करो और फिर वहां से डेटा निकालो, तो आपको पता चलेगा कि आप लगभग 70-80% क्वेश्चंस उसमें से कर पाओगे इतना करने के बाद। ठीक है, तो आज की स्ट्रेटेजी को हम यहीं कंप्लीट करते हैं, आज के वीडियोस को यहीं फिनिश कर रहे हैं। होप ये आप लोगों के लिए काफी हेल्पफुल रहेगा और अगर कोई भी क्वेरी आती है तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you.